आज हम लगनों की श्रेणी में बात करने जा रहे हैं मकर लगन की जिसके स्वामी होते हैं शनी देव 12 राशियों में मकर और कुम लगन की स्वामी है शनी देव मकर लगन एक चर लगन है और पृत्वी तत्व राशी है और चर लगन मानिये ऐसे लोगों में स्थिरता नहीं होती उन्हें गूमने फिलने का बहुत शौक होता है और टाइम टाइम पे आगे पीछे इदर उदर ज ब्रिस्पती नीच के माने जाते हैं जो मकर राशी होती है उसमें मंगल देव उचके और गुरु देव ब्रिस्पती नीच के माने जाते हैं बहुत जादा इनकी स्मरण शक्ति बहुत जादा तीवर होती है बहुत जादा परिश्रमी होते हैं बहुत जादा मेहनती होते है और प्रित्वी तत्व राशी होने के कारण बहुत जादा विवेक शील होते हैं, इनमें गजब का संतुलन होता है और अपने जितने भी निर्णे लेते हैं, अपनी विवेक शीलता को ध्यान में रखते ही अपने निर्णे लेते हैं और इनके निर्णेों को भी बाद में सरा बहँत जादा कटवे निष्ठ होते हैं इमांदार होते हैं अपने मन की भावनाओं को दूसरों पे जल्दी से व्यक्त नहीं करते आप इनके बारे में जल्दी से नहीं जान पाते कि इनके मन में क्या है जीवन में कितनी भी परिशानी आजाएं कितने भी विगन आजाएं ये अपने परिश्रम से अपनी मेनत से सभी परिशानियों को दूर कर लेते हैं और जीवन में आगे काम्याबी की तरफ बढ़ जाते हैं ऐसे लोगों को जो की मकर लगन और मकर राशी की हैं जो विशेश तोर पे ख्याल रखना चाहिए अपनी जीवन में जिसे कहते हैं साफधानी बरतनी चाहिए एक तो इन्हें ना तो बहुत जादा गरम खाना चाहिए और ना ही बहुत जादा ठंडा काना चाहिए और दूसरी चीज अलोचनात्मक रवया जिसे कहते हैं किसी दूसरे की बुराई करते हैं किसी की पीख फीछे किसी की निंदा बुराई करने से इन्हें विशेश रूप से बचना चाहिए मेटली तोर पे बहुत स्ट्रॉंग होती है और अपने परिवार की उन्नती के लिए जिसमें इनकी फामली की प्रोक्रेस हो उसके लिए कितनी भी मेहनत कितनी भी परिश्रम करने के लिए बहुत जादा मेहनती होते है जाद कि बात करें इनके प्रेम संबंदों की तो उसमें भी कहीं न कहीं समकुचित तौर पे रहते हैं एक्तम खुलके अपने आपको व्यक्त करने वाले नहीं होते निर्मल सोभाव रखते हैं और उनके बारे में उच्चे दृष्टिकोन रखते हैं अगर कोई मेल परसन है और उनकी कोई फीमेल मित्र है तो उनकी जो नीचर होगी उसके प्रती निर्मल होगी उसके प्रती उनका जो दृष्टिकोन होगा वो उच्चे होगा ऐसा कभी गलत नहीं सोचेंगे अपने life partner के लिए पर यहीं अगर कहीं आपका शनी खराब हो जाए कुण्णी में क्योंकि शनी इनका स्वामी होता है अगर शनी देव कहीं खराब हो जाए कुण्णी में कहीं मंगर शोकर शनी का कोई संबंद आपस में बन जाए तो ऐसे में इनसान कामुपता की तरफ चल देता है विलासता की तरफ चल देता है और कुछ ना कुछ अन्यतिक संबंद बना लेता है बात करते हैं इनकी education की तो education level हुई अच्छा रहता है education की जब भी हम बात करते हैं मैं अभी भी आपको बताया कि पिछले जित्ते भी में एपिसोड करते आ रहे हैं कि एजुकेशन लेवल बहुत हद तक आपकी कुणली में पंचमेश पे डिपेंड करेगा, पंचम भाग पे डिपेंड करेगा, गुरुदेव ब्रसपती पे डिपेंड करेगा, आपके दूतिय भाग पे डिपेंड जो कि आपके मन का कारक है, बुद्द्ध से सम्मंदित कारे कर सकते हैं, प्रिंटिंग, प्रेस लगा सकते हैं, बैंकिंग सेक्टर में भी जा सकते हैं, software engineer भी हो सकते हैं वो depends होता है कि आप किस field के किस तरह की अपनी education लिये ये सब बहुत हद तक आपकी कुंडली की विवेशना पर depend करता है life partner की परती बहुत honest होते हैं बहुत इमानदार होते हैं अपने रिष्टे को अच्छे से निभाना जानते हैं आर जहां तक इनले की मतर बात मैं समस्याहों की ह possession नहुदा पर किस तरह की समस्या आती है तो झाल पुरूष की कंडली में इसमें मकर राशी जो हें तो दर्शं भाव में आती है तो कहीं यह बहुआ आदी आपको गुतनों से संबंदित समस्या आ सकती है ये शनी देव की मादशा अंतरदशा प्रत्यंतर चल रहा हो और शनी कुम्ली में अक्षिस तितना हो तो जोडों की प्रॉब्लम बैक बोन में कोई प्रॉब्लम हडियों से समधित कोई न कोई समस्या है अकसर देखने में मिलती है और अगर किनी कुछ ऐसे ग्रहों का करें तो मगर लगन में अगर हम शुपता की बात करें लिए तो शुप्र देव अपको पॉजिटिव रिजर्टप्ति की तो बहुत पॉजिटिव नहीं होते हैं हम ये नहीं कह सकते केरें बहुत अच्छे धेने सूरे देव अश्टम भाव में होते हैं और चंद्रमा देव सेवन्थ हाउस के सब्तम भाव के स्वामी होते हैं तो इन ग्रहों से हमें बहुत जादा पॉजिटिव रिजर्ट्स नहीं मिलते हैं जिनका भी मकर लगन है या मकर राशी है देखिए अगर आपका मकर लगन है य कुछ भी कहती है कुणली तो आप कोई भी एक एस्ट्रोलाजर ही देख के बता सकते हैं कि क्या कमी है क्या विशेष्टा और अगर कोई कमी है तो इसे कौन से उपाय करना चाहिए जिससे कमी दूर हो सकती है अगर आप किसी से कॉन्टैक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो प्रती के अगर मंगलवार के दिन हरुमां जी को पर चाहता है ऑ्लाजर न जी को कहते हैं परशात चढ़ाने से शनी से समबंदी पिड़ा कमोती है शनीदेव से मिल रही अशुबता कमोती और शनीवार से दिन पीपल पे जड़ चड़ाई ओ श्यान के समय सर्सो के तेल का दीपक लाइए। देखे कि कॉमेंस से बात है जिनका भी शनी लगन है ये शनी देव की राशी, उनकी राशी है तो जो निम स्तर जो की फॉर्द ग्रीड स्टाफ होता है या लेबर क्लास होती है या जिसे रिख्षे वाले भीहा है या कोई भी, जो भी अधिक करते हैं, जो की शाण लिजल्ट भी अच्छे मिलेंगे और अगर आपको यह जानकारी अच्छे लगी हो मकर लगन के बारे में तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें नमश्कार जैमाता दे लिजल्ट जैमाता देक लिए!